यदि आप सीखना चाहते हैं कि गूगल मैप का फुल यूज कैसे किया जाता है तो इस video को लास्ट तक देखते रहिए। यह video आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाली है। तो आज मैं आपको bataunga कि आप गूगल मैप की मदद से एक लोकेशन से दूसरे लोकेशन की दूरी का कैसे पता कर सकते हैं और साथ ही आप वहां तक पहुंचने का रास्ता कैसे फाइंड कर सकते हैं गूगल मैप से। और आपको मैं bataunga कि आप अपने पास के पेट्रोल पंप, एटीएम और रेस्टोरेंट को कैसे फाइंड कर सकते हैं। तो आप इस video को फुल वॉच कीजिएगा, क्योंकि आप बीच में छोड़ देंगे तो आपको पता नहीं चलेगा कि गूगल मैप का फुल यूज कैसे किया जाता है। तो गूगल मैप का ऐप वैसे तो सभी मोबाइल में पहले से ही डाउनलोड आता है। यदि आपके मोबाइल में नहीं है तो आप प्ले स्टोर से गूगल मैप को डाउनलोड कर सकते हैं और डाउनलोड कर लेने के बाद में आप गूगल मैप को ओपन कर लें। अब यहाँ पे हमारा गूगल मैप ओपन हो चुका है। ओके, अब यहाँ पे आप ये वाइट कलर का आइकॉन देख सकते हैं। आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पे अपनी लोकेशन पे आ जाएंगे कि आपकी करंट लोकेशन क्या है। ओके, अब यहाँ पे हम जैसे भोपाल जाना चाहते हैं तो भोपाल की दूरी और भोपाल का रास्ता देखना चाहते हैं कि किस तरीके से हम वहाँ तक पहुँच सकते हैं। तो आपको यहाँ पे एक ये आइकॉन दिखेगा गो का, आप इस पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे आपको टाइप करना है आपको कहाँ पे जाना है। जैसे हमको भोपाल जाना है तो भोपाल मध्य प्रदेश टाइप कर देंगे यहाँ पे। ओके, अब यहाँ पे हमारे सामने यहाँ से भोपाल तक का रास्ता डिस्प्ले हो जाएगा और यहाँ पे आप नीचे देख सकते हैं दो सौ तिरपन किलोमीटर यहाँ से भोपाल तक की दूरी है। ओके, और यहाँ पे आप ये देख सकते हैं ऊपर कार का आइकॉन देख सकते हैं। आप इस पर क्लिक करेंगे तो ये आपको कार का रास्ता डिस्प्ले करेगा और यहाँ पे आप बाइक पे क्लिक करेंगे तो ये आपको बाइक वाला रास्ता डिस्प्ले करेगा। ओके, ये जो भी इजी रास्ता होता है वो यहाँ पे डिस्प्ले करता है। और यहाँ से यदि कोई ट्रेन भोपाल के लिए चलती है तो आ, आप यहाँ पे ट्रेन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ये ट्रेन का रास्ता भी फाइंड कर लेता है। ओके, और यहाँ पे आप ये पर्सन वाले आइकन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे हम पैदल चल के जाएंगे उसका रास्ता भी ये यहाँ पे बता देता है। ओके, जैसे हम यहाँ पे अभी आ, कार पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे देखिए कार से यदि हम जाएंगे तो यहाँ से भोपाल तक की दूरी हमको पड़ेगी दो सौ छियासठ किलोमीटर और हमको जो पहुँचने में टाइम लगेगा वो लगेगा पाँच घंटे तेईस मिनट। ओके, अब यहाँ पे आप देख सकते हैं ये हमारे लिए यहाँ से भोपाल जाने के तीन रास्ते डिस्प्ले कर रहा है। आप यहाँ पे ये कि ये ब्लू कलर का रास्ता देख देख सकते हैं, ये हमारे लिए इजी रास्ता है जो इसने गूगल ने फाइंड किया है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो दूसरा रास्ता है, यदि आप इस रास्ते से जाना नहीं चाहते, इस रास्ते से जाना चाहते हैं तो आप इस पर क्लिक करेंगे और ये ये वाला रास्ता बता देगा आपको। और आप रास्ते के बीच में जो भी आपको शहर पड़ेंगे, जो भी सिटी पड़ेंगी, उनका नाम भी ये यहाँ पे डिस्प्ले करता है। ओके, और अब हम जाना स्टार्ट करते हैं तो हम यहाँ पे स्टार्ट पे क्लिक करेंगे।
अब यहाँ पे आप देख सकते हैं ये डिस्प्ले करने लगा है। अभी हम यहाँ हैं और यहाँ से आप जैसे ही जाएंगे तो ये आपके साथ में जाएगा और आपको ये बताता रहेगा कि आप कहाँ पे मुड़ना है आपको। ओके, तो इस टाइप से आप जा सकते हैं। और आप ये ब्लू देख सकते हैं, तो इसका मतलब ये है कि ये रास्ता बिल्कुल साफ़ है, आप यहाँ पे फुल स्पीड से जा सकते हैं। और यहाँ पे आप ये देख सकते हैं थोड़ा ये पीले कलर का रास्ता दिख रहा है यहाँ, यानी कि आपको यहाँ पे थोड़ा धीरे चलना पड़ेगा, कोई भी थोड़ी बहुत दिक्कत हो सकती है आपको। और यहाँ पे जैसे कहीं पे रास्ते में रेड कलर शो होता है तो यानी कि यहाँ पे ट्रैफिक है, आपको थोड़ी ट्रैफिक पड़ेगा उस जगह पे। ओके, तो ये सब कुछ आप यहाँ पे देख सकते हैं, राइट। और यहाँ पे यदि आप रास्ते में जा रहे हैं और आपको लगता है कि कहीं पे आप रास्ता भूल चुके हैं तो आपको यहाँ पे एक ये बटन दिखेगा रीच सेंटर का, आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे फिर आपको ये बता देगा कि आप यहाँ पे हैं और यहाँ से आपको यहाँ पे मुड़ना है। ओके, तो ये सब कुछ आपको यहाँ पे ये बताता चलता है। ओके, और जैसे मान के चलिए हम रास्ते में जा रहे हैं और हमारे को पेट्रोल डलवाना है गाड़ी में, तो पेट्रोल पंप कैसे फाइंड कर सकते हैं हम। आपको यहाँ पे एक ये सर्च का आइकॉन दिखेगा, आप इस पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ से ये पहले से ही लिखा दिख रहा है पेट्रोल स्टेशन, आप यहाँ पे टाइप करके भी फाइंड कर सकते हैं। ओके, जैसे हम यहाँ पे पेट्रोल स्टेशन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे इसके रास्ते में जो भी पेट्रोल पंप पड़ेंगे इनको ये फाइंड कर लेगा। जैसे हम यहाँ पे रास्ते में हमको एक ये चलते हुए नियर में एक ये पेट्रोल पंप मिलेगा, भारत पेट्रोलियम। ओके, तो हम इसको ऐड भी कर सकते हैं। ओके, अब जैसे हम यहाँ पे इस पर क्लिक करेंगे और ऐड स्टॉप पे क्लिक करेंगे तो यहाँ से ये ऐड हो चुका है आपके रास्ते में। जैसे ही आप चलते जाएंगे तो ये आपको बताता जाएगा कि आपका एक स्टॉप आ चुका है, आप यहाँ पे पेट्रोल भरवा सकते हैं। ओके, तो इस टाइप से आप इन्हें फाइंड कर सकते हैं। जैसे आप यहाँ पे वॉल्यूम का आइकॉन देख सकते हैं, आप इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ से आप वॉल्यूम को ऑन कर देंगे तो ये आपको बोल के भी बताएगा। जैसे आपको ये किसी मोड़ पे पहुँचेंगे आप तो आपको ये बताएगा आपको इस इस साइड मुड़ना है या इस साइड मुड़ना है, तो ये सब कुछ आपको यहाँ पे ये बता देगा। ओके, और अब हम बैक जाएंगे और अब मैं आपको ये bataunga ki aap एक लोकेशन से दूसरे लोकेशन की दूरी कैसे पता कर सकते हैं। ओके, तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा नीचे गो का, आप इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे हमें जैसे इंदौर से भोपाल की दूरी पता करना है तो आप यहाँ पे देख सकते हैं your location लिखा दिखेगा, आप यहाँ पे इंदौर टाइप करेंगे। ओके, और इसके नीचे चूज डिस्टेंशन में आप यहाँ पे भोपाल टाइप करेंगे और देखिए ये यहाँ पे दूरी दिखा देगा, जैसे इंदौर से भोपाल तक की दूरी है 208 किलोमीटर। ओके, और ये रास्ता भी डिस्प्ले कर रहा है आपके सामने, यदि आप इंदौर से भोपाल जाना चाहते हैं तो ये रास्ता है आपके सामने। ओके, तो इस टाइप से आप एक लोकेशन से दूसरे लोकेशन की दूरी पता कर सकते हैं और उसका रास्ता भी फाइंड करके देख सकते हैं। ओके, अब यहाँ पे हम जैसे बैक जाएंगे अब यहाँ पे वाइट वाले आइकॉन पे क्लिक करके आप अपनी लोकेशन पे चले जाएं और यहाँ पे यदि आपको एटीएम की ज़रूरी है तो आप यहाँ पे एटीएम कैसे फाइंड कर सकते हैं वो मैं आपको bataunga. अब आप यहाँ पे ऊपर सर्च का सर्च बार देख सकते हैं, आप यहाँ पे टाइप करेंगे near me ATM near me. अब यहाँ पे आपके पास में जो भी एटीएम होंगे वो यहाँ पे डिस्प्ले हो जाएंगे आपके सामने। ओके, जैसे हमारे पास में यहाँ पे आईसीआईसीआई बैंक का एटीएम है एक, ये आप देख सकते हैं अभी क्लोज्ड है, राइट। तो इस टाइप से ये सब बता देता है। अब जैसे यहाँ पे हमारे पास में एक ये पीएनबी का एटीएम है, ये 24 घंटे ओपन रहता है, तो ये भी आपको यहाँ पे ये बता देगा। अब जैसे हम यहाँ पे इस पीएनबी के एटीएम पे जाना चाहते हैं तो हम यहाँ पे डायरेक्शन पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे आपके सामने आ जाएगा कि यहाँ से एटीएम की, हमारे यहाँ से एटीएम की दूरी है 17 किलोमीटर दूर है और हमको 28 मिनट पहुँचने में टाइम लगेगा कार से। ओके, और यहाँ पे ये रास्ता भी आपके सामने डिस्प्ले कर देगा कि आप कौन से रास्ते से वहाँ तक पहुँच सकते हैं। ओके, तो इस टाइप से रहता है। और यहाँ पे यदि आप अपनी लोकेशन किसी को सेंड करना चाहते हैं कि आप कहाँ पे हैं, किसी को दिखाना चाहते हैं गूगल मैप पे, तो आप यहाँ पे ऊपर आपको थ्री डॉट का आइकॉन दिखेगा, आप इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपको नीचे लिखा दिखेगा शेयर योर लोकेशन, आप इस पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ से आप अपने व्हाट्सएप मैसेज, टेलीग्राम के ज़रिए यहाँ पे किसी को भी अपनी लोकेशन को सेंड कर सकते हैं, तो वो व्यक्ति को पता चल जाएगा कि आप कहाँ पे हैं और वो व्यक्ति आपकी लोकेशन को ट्रैक करके आप तक पहुँच सकता है। ओके, तो इस टाइप से आप गूगल मैप का फुल यूज कर सकते हैं। और मैं आपको बता दूं कि यदि आपने अभी तक अपने गूगल मैप ऐप को अपडेट नहीं किया है तो आप प्ले स्टोर में जाके ऐप को अपडेट कर लें, क्योंकि इसमें नए नए फीचर्स तभी ऐड होते हैं जब आप अपडेट कर लेते हैं। ओके, और यदि इस video से आपकी कुछ help हुई हो तो आप इस video को like करें, साथ ही ऐसी ही हेल्पफुल video प्राप्त करने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन की घंटी को भी दबा लें ताकि आपसे कोई भी video मिस ना हो। Thanks for watching video.